So hello friends, HR medical Gyan के इस ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी टेस्ट हमें कब करना चाहिए। अमूमन औरतों को पता नहीं होता है एक सही समय पर प्रेगनेंसी जो टेस्ट है, नॉर्मली urine pregnancy test हम कह सकते हैं UPT के माध्यम से, जो कि बाज़ार में बहुत सारी ब्रांड है, प्रेगा टेस्ट है, इस सारी चीज़ों से ये टेस्ट करते हैं, पर एक पर्टिकुलर टाइम होता है इसके लिए, उस टाइम से या पहले यदि कर लेते हैं तो आपका जो प्रेगनेंसी होते हुए भी आप कंफर्म नहीं कर पाओगे। दूसरी चीज़ ये होती है कि प्रेगनेंसी कंफर्म होने के बाद में हल्की लाइन जो बार बार आती है, प्रेगनेंसी जो UPT होता है, Urine pregnancy Test, उसके अंदर उसका क्या मतलब होता है, वो लाइन किस और संकेत करती है। तो आज की इस वीडियो में एक एक पॉइंट आपका क्लियर होने वाला है, कोई और वीडियो देखने की कहीं ज़रूरत नहीं होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने यदि HR Medical Gyan के इस ऑफिशियली यूट्यूब चैनल को अब अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो हम सबसे पहले बात करेंगे आ, जो Urine pregnancy Test हमें कब करना चाहिए। सबसे पहले तो ये हमारा क्वेश्चन है, तो इसका मैं रिप्लाई आपको करता हूँ। इसका मतलब ये है, सबसे पहले एक बेसिक थ्योरी बताऊंगा। आपको पता है जब अंडाशय से अंडा रिलीज होता है तो वो रिलीज होने के बाद आपका जो फैलोपियन ट्यूब है उसके अंदर आता है। उसके बाद में मेल के अंदर जो शुक्राणु होता है वो योनि मार्ग के द्वारा फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचते हैं। तो वहाँ पर फर्टिलाइजेशन होता होता है, उसको हम निच निषेचन कह सकते हैं हिंदी में। आफ्टर फर्टिलाइजेशन एक बनता है, जो भ्रूण बनता है वो भ्रूण धीरे धीरे छः से सात दिनों में यूट्रस के अंदर आता है। यूट्रस के अंदर जो आपकी एंडोमेट्रियम होती है, जिसको हम सबसे अंदर वाली लेयर बोलते हैं, वहाँ पर आकर चिपकता है और धीरे धीरे चिपकने के बाद प्लेसेंटा का निर्माण होता है और उसके अंदर जो है धीरे धीरे आपका जो भ्रूण है वो बड़ा होने लगता है। तो ये एक सामान्य जनरल प्रक्रिया होती है जिसको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क्लियर। अब बात करेंगे कि बीटा एचसीजी वो कब रिलीज होता है, कब पता लगता है आपका UPT के अंदर। तो एचसीजी फुल फॉर्म है ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, जो कि प्लेसेंटा जब बनना शुरू होती है तो छः से सात दिन के बाद में, और छः से सात दिन वो लग गए जब आपका फैलोपियन ट्यूब से यूट्रस है के अंदर जब आता है, जो आपका भ्रूण बना है निषेचन के बाद में, ठीक है। तो ये जो प्रक्रिया है कम से कम चौदह दिन इसमें टोटल लग जाते हैं। तो आप फॉर एग्जांपल एक लेडीज़ का जो मासिक पीरियड है वो अट्ठाईस दिन का है, क्लियर। तो जैसे फर्स्ट दिन उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल आया है तो आपका तेरह चौदह दिन उसका मान लो हो जाएगा ओवुलेशन, मतलब अंडा आ जाएगा बाहर। तो उस दौरान उसके बाद में और चौदह दिन बारह तेरह दिन और मान लें तो आपका जैसे अट्ठाईस दिन का पीरियड है, तो यदि उसका छब्बीसवां दिन भी है, मतलब छब्बीसवां दिन है, तो भी उसमें UPT के अंदर आप टेस्ट करोगे तो आपको सही रिजल्ट मिलेगा और उसके बाद में तो मिलना ही है। तो ये चीज़ होती है एक एक्यूरेट टाइम पर आपका जांच करना, जिससे आपको पता लगेगा कि यूरिन के अंदर एचसीजी कितना है। कभी कभार रिजल्ट फॉल्स आता है, उसका रीज़न मैं बताता हूँ। आप क्या करते हो, दिन में कभी भी यूरिन का सैंपल लेके आप जांच के लिए जो टेस्ट कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब सुबह सुबह आप फर्स्ट जो यूरिन होता है उसका सैंपल लेते हो तो उसका उसके अंदर एचसीजी एक एडुकेट मात्रा में होता है। इसका रीज़न ये है कि आपको पता है कि कंसनट्रेट यूरिन होता है और उसके बाद में आप दिन में बहुत सारा पानी भी पीते हो और चीज़ें खाते हो, जिससे क्या डाइल्यूट हो जाता है एचसीजी यूरिन के अंदर, तो जिससे कम मात्रा देखने को मिलती है और कभी कभार लाइनिंग भी इसमें कम आ सकती है और, और भी लाइनिंग कम आने के रीज़न और है, मैं उसके बताऊंगा। तो फर्स्ट आपका सुबह का यूरिन होता है, उस सैंपल के द्वारा ही आप यूरिन जो pregnancy Test है वो करना चाहिए। क्लियर चीज़। इसके बाद में जो हल्की लाइन आती है, इसका मतलब ये होता है कि हो सकता है आपका जो भ्रूण है वो यूट्रस से कहीं बाहर, जिसको हम बोल सकते हैं एक्टोपिक प्रेगनेंसी, जो फैलोपियन ट्यूब में हो सकती है, एब्डोमिनल एरियाज़ में हो, हो सकती है, इस वजह से हो सकता है आपका हल्की लाइन आ सकती है। इसके अलावा और भी कारण है हल्की लाइन आने का, जैसे हो सकता है अबॉर्शन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी हो, जिससे एचसीजी का लेवल कम होने लगता है। तो ये जो कारण है वो हल्की लाइन का संकेत देती है, हल्की लाइन की वजह से ये कॉजेज है वो मिल सकते हैं। क्लियर। तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि Pregnancy Test kab करना चाहिए, तो आपका इस वीडियो में क्लियर हो गया है। आज के बाद कोई डाउट नहीं लगेगा। डाउट लगता है तो आप हमारे वीडियोज़ की कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.